दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार के ग्रामीण विकास विभाग में बम्पर बहाली, क्लर्क और इंजीनियर सहित कई पदों पर इक्कीस हजार नौकरियां। जी हां, बिहार के ग्रामीण कार्य विभाग में बम्पर भर्तियां होगी। रिपोर्ट के अनुसार विभागीय स्तर पर ग्रामीण सड़कों की मरम्मत के लिए जूनियर इंजीनियर सहित विभिन्न पदों पर इक्कीस हजार भर्तियां होगी। विभाग ने इसका खाका तैयार कर लिया है। इसे अब राज्य कैबिनेट की मंजूरी मिलने बाकी है। इसके बाद बहाली की अधिसूचना आयोग को भेजी जाएगी। विभागीय अधिकारियों के अनुसार विभाग के अंतर्गत एक हजार सत्तर सेक्शन है। प्रत्येक सेक्शन में एक जूनियर इंजीनियर, एक सर्वेयर, एक वर्क सलाहकार, लोअर डिवीजन क्लर्क और एक कार्यालय अनुदेशक की बहाली होगी। इसके अलावा स्टोर कीपर, लैब टेक्नीशियन जैसे पद भी भरे जाने हैं। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने कक्षा नौ के छात्रों के लिए रजिस्ट्रेशन की डेट बढ़ाई। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक परीक्षा 2023 के लिए राज्य के शिक्षण संस्थानों में नौवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थियों के लिए उनके शिक्षण संस्थान द्वारा रजिस्ट्रेशन कराने हेतु निर्धारित तिथि का विस्तार किया गया है। बिहार बोर्ड की ओर से जारी सूचना के अनुसार राज्य के माध्यमिक स्तर के शिक्षण संस्थानों के प्रधान अब अपने संस्थान के नौवीं कक्षा के विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन समिति की website secondary dot Bihar board online dot com पर अब 15 अगस्त तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में किसानों को फिर से ट्रैक्टर खरीद पर मिलेगा अनुदान, जानिए केंद्र सरकार के फैसले का किसे मिलेगा फायदा। जी हां, बिहार में किसानों के लिए एक अच्छी खबर है। केंद्र सरकार एक बार फिर से ट्रैक्टर की खरीद पर किसानों को अनुदान देने जा रही है। राज्य में यह व्यवस्था एक बार फिर से लागू हो गई है। हालांकि इस बार इस योजना का लाभ चुनिंदा किसानों को ही मिल पाएगा। सरकार ने ट्रैक्टर की खरीद पर अस्सी फीसदी तक अनुदान देने का फैसला किया है। बता दें कि राज्य के तेरह आकांक्षी जिलों में कृषि यंत्र बैंक बनाने वाले किसान समूह को ही इसका लाभ मिलेगा। दूसरे किसान वहां से अपने इस्तेमाल के लिए सस्ती दर पर किराए पर ट्रैक्टर ले सकते हैं। केंद्र सरकार ने राज्य के तेरह जिलों के आकांक्षी जिला घोषित किया है, जिसमें औरंगाबाद, गया, नवादा, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, शेखपुरा, जमुई, बांका, कटिहार, अररिया, खगड़िया, सीतामढ़ी और पूर्णिया शामिल है। इन्हीं आकांक्षी जिलों में केंद्र ने ट्रैक्टर पर अनुदान देने की नई योजना बनाई है। योजना पर अमल शुरू कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना में ट्रैक्टर को मिलने वाले अस्सी फीसदी अनुदान की अधिकतम सीमा आठ लाख रुपए रखी गई है। चूँकि अलग अलग ट्रैक्टर की अलग अलग कीमत, लिहाजा अधिकतम सीमा भी तय कर दी गई है।
बड़ी खबर, पेमेंट करना अब और भी हुआ आसान, PMmodi ने ई रूपी को किया लॉन्च। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से digital payment platform e rupee को लॉन्च किया। National payment corporation of India ने अपने यूपीआई प्लेटफॉर्म पर डेवलप किया है। एनपीसीआई ने अपने यूपीआई प्लेटफॉर्म पर वित्तीय सेवा विभाग, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सहयोग से विकसित किया गया है। यह डिजिटल भुगतान के लिए पूरी तरह से एक कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस साधन है। डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म ई रूपी को पूरी तरह से कैशलेस व कॉन्टैक्टलेस बनाया गया है। यह प्लेटफॉर्म सुनिश्चित करेगा कि लेन देन पूरा होने के बाद ही सेवा प्रदाता को भुगतान किया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ई रूपी एक ई वाउचर के तौर पर काम करता है, जो क्यूआर कोड और एसएमएस बेस्ड है, जो मोबाइल के जरिए लाभार्थियों को मिलेगा। साथ ही आपको बता दें कि सरकार या कोई संस्था यदि किसी के पढ़ाई, इलाज, रोजगार सहित दूसरे काम में मदद करना चाहती है तो वे कैश के बजाय ई रूपी दे सकेंगे। इससे यह सुनिश्चित हो जाएगी कि उनके द्वारा दी गई राशि उसी काम में लगी है जिसके लिए राशि निर्गत की गई है। बड़ी खबर, दाखिल खारिज का सिस्टम अब ज्यादा पारदर्शी, डीसीएलआर कोर्ट का फैसला अब ऑनलाइन देख सकते हैं। जी हां, जमीन की दाखिल खारिज में होने वाली गड़बड़ियों को दूर करने के लिए नीतीश सरकार अब सिस्टम को ऑनलाइन कर चुकी है। सरकार ने इस पूरी व्यवस्था को पहले से ज्यादा पारदर्शी बनाने के लिए अब ऑनलाइन मोड में फैसले को रखने का निर्णय किया है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने डीसीएलआर कोर्ट को भी ऑनलाइन कर दिया है। अब कोई भी शख्स डीसीएलआर कोर्ट जाए बगैर अपने केस की जानकारी ले सकता है। दाखिल खारिज अपीलवाद मैनेजमेंट सिस्टम अब जनता को समर्पित कर दिया गया है। मंत्री राम सूरत राय ने इस बात की जानकारी देते हुए कहा कि म्यूटेशन को पूरी तरह ऑनलाइन कर दिया गया है। इस प्रक्रिया से जुड़े सभी कर्मियों की जिम्मेदारी और समय तक तय कर दी गई है। बड़ी खबर, बिहार में इस दिन से खुलने जा रहे हैं कक्षा दसवीं तक के स्कूल। बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण की महामारी के कारण बंद पड़े शिक्षण को क्रमवार खोला जा रहा है। इसकी कड़ी में बीते 12 जुलाई से दसवीं के ऊपर के सरकारी व निजी शिक्षण संस्थानों में कोरोना के गाइडलाइन के तहत पढ़ाई आरंभ हो चुकी है। अब आगे 10 अगस्त तक दसवीं तक के स्कूल भी खोले जाने का इंतजार है। इसी बीच राज्य सरकार कोरोना अनलॉक की नई गाइडलाइन भी जारी कर देगी। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी के अनुसार बिहार में कक्षा एक से दसवीं तक के सभी सरकारी एवं निजी स्कूल अगस्त के दूसरे सप्ताह में खुल जाएंगे। बड़ी खबर, पूरे बिहार में 5 अगस्त तक बारिश और वज्रपात की चेतावनी, मौसम विभाग ने जारी किया ब्लू अलर्ट। जहां बिहार में मानसून एक बार फिर से एक्टिव हो गया है। मौसम विभाग ने सभी 38 जिलों के लिए 5 अगस्त तक ब्लू अलर्ट जारी कर दिया है। इस दौरान वज्रपात और आकाशीय बिजली गिरने की भी आशंका जताई गई है। उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार के जिलों में कई स्थानों पर हल्की बारिश का अलर्ट है। दो, चार अगस्त तक छह जिलों खगड़िया, सुपौल, कटिहार, पूर्णिया, सीतामढ़ी और अररिया में भारी बारिश का अनुमान है, जबकि पाँच अगस्त तक पूरे बिहार में हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, किशनगंज, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, अररिया, पूर्णिया और कटिहार में कई स्थानों पर पाँच अगस्त तक हल्की बारिश की आशंका है। वहीं दक्षिण बिहार के बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, नवादा, जहानाबाद, भागलपुर, बांका, मुंगेर, खगड़िया और जमुई में कई स्थानों पर हल्की बारिश के साथ साथ एक दो स्थानों पर भारी बारिश का पूर्वानुमान है। अगली बड़ी खबर, पड़ोसी राज्यों में हो रही बारिश से बिहार का संकट गहराया, सूबे की 10 नदियां लाल निशान से ऊपर। जी हां, पड़ोसी राज्य में लगातार हो रही बारिश से बिहार में एक बार फिर बाढ़ का संकट गहराने लगा है। बारिश के कारण प्रदेश की कई नदियों का रौद्र रूप दिखने लगा है। गंगा और सोन नदी में उफान है। गंगा नदी में पिछले दो दिनों में जलस्तर काफी अधिक बढ़ चुका है। कई जिलों में बाढ़ का खतरा भी बढ़ने लगा है। लगातार हो रही बारिश के कारण बिहार के नदियों का जलस्तर बढ़ गया है। गंगा के जलस्तर में सबसे अधिक बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पटना में गंगा नदी अगले 24 घंटे में खतरे के निशान को पार कर सकती है। वहीं बक्सर में भी जलस्तर 2 लाख क्यूसेक से ऊपर जा चुका है। पटना में दरगाह नदी में उफान के कारण हालात बिगड़ने लगे हैं। कई जगहों पर तटबंध टूट चुका है, जिससे दर्जन गांव में पानी घुस चुका है। गोपालगंज में गंडक नदी लाल निशान के पार बह रही है। नेपाल की बारिश से गंडक नदी तांडव मचाने लगी है। मांझा प्रखंड की नमोया पंचायत में नदी का कटाव तेज हो गया है। टोक सकवा गांव के चौकट तक नदी कटाव करते हुए पहुंच चुकी है। नदी के उग्र कटाव को देखते हुए पिछले 24 घंटे में एक दर्जन से अधिक घरों को लोग तोड़कर गांव को खाली कर चुके हैं। वहीं मुजफ्फरपुर व दरभंगा में बागमती, समस्तीपुर में बूढ़ी गंडक व सहरसा, खगड़िया और भागलपुर में कोसी के बढ़ते जलस्तर से भी संकट गहराने लगे हैं। जहानाबाद की हालत फाल्गु नदी के बढ़ते जलस्तर के कारण बिगड़ रही है। बड़ी खबर 9 अगस्त को हड़ताल पर रहेंगे पटना के ऑटो और बस स्टाफ। जहां Patna junction Tata park auto stand में ऑटो चालकों को रविवार को सभा हुई। All India road transport federation के महासचिव राजकुमार झा की अध्यक्षता में संपन्न बैठक में 30 सितंबर से डीजल ऑटो को पटना शहरी क्षेत्र से बाहर करने, सीएनजी ऑटो को शहरी क्षेत्र का परमिट देने एवं सीएनजी गैसों की किल्लत को दूर करने के मुद्दों पर चर्चा हुई। इसमें ऑटो रिक्शा चालक संघ के अध्यक्ष पप्पू यादव ने ऑटो चालकों के ज्वलंत समस्याओं का प्रस्ताव पेश करते हुए सरकार का ध्यान ऑटो चालकों की समस्या की तरफ आकृष्ट कराने के लिए 9 अगस्त को एक दिन का सांकेतिक हड़ताल पर जाने की बात कही है। बड़ी खबर पटना के पीएमसीएच में कोरोना का एक भी एक्टिव मरीज नहीं, जानिए राजधानी के अन्य सरकारी अस्पतालों का हाल। जी हां, बिहार के पटना शहर में कोरोना संक्रमण से स्थिति लगातार सुधर रही है। अगर वर्तमान के आंकड़ों पर गौर करें तो जिले में रोजाना पाँच से सात मरीज ही पॉजिटिव मिल रहे हैं। विशेषज्ञों की माने तो अगर यही रफ्तार रही तो पटना जिला जल्द कोरोना मुक्त हो जाएगा। शहर का पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल में कोरोना मुक्त हो गया है। पटना के पीएमसीएच में एक भी कोरोना के मरीज नहीं है। वहीं आईजीएमएस, एनएमसीएच और एम्स अस्पताल में सिर्फ 16 ही कोरोना के मरीज बच गए हैं। इनमें 12 आईजीएमएस, 2 एम्स और 2 एनएमसीएच अस्पताल में कोविड के मरीज भर्ती हैं। इनका इलाज जारी है। बड़ी खबर, विपक्ष को मिला नीतीश कुमार का साथ, कहा पेगासस केस पर संसद में हो बहस। जी हां, पेगासस जासूसी मामले पर अब विपक्ष को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का भी साथ मिल गया है। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि पेगासस केस की निश्चित तौर पर जांच होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हम टेलीफोन टेपिंग के मामले कई दिनों से सुन रहे हैं, ऐसे में जांच होनी चाहिए। सोमवार को जनता दरबार खत्म होने के बाद सीएम नीतीश ने मीडिया के साथ बातचीत के दौरान ये बातें कही है। बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव में दो या उससे अधिक उम्मीदवारों को बराबर वोट मिलने पर लॉटरी से निर्णय लिया जाएगा। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव के तहत मतगणना पूरी होने के बाद दो या उससे अधिक उम्मीदवारों को बराबर वोट मिलने पर लॉटरी के माध्यम से निर्णय होगा। राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार निर्वाची पदाधिकारी उन उम्मीदवारों के बीच लॉटरी निकालेंगे और जिस उम्मीदवार के पक्ष में लॉटरी निकलेगी उसे एक अतिरिक्त वोट प्राप्त हुआ माना जाएगा। इसके आधार पर ही निर्वाची पदाधिकारी द्वारा चुनाव परिणाम घोषित किया जाएगा। बड़ी खबर, जातीय जनगणना को लेकर सड़क पर उतरेगी आरजेडी। 7 अगस्त को पटना सहित बिहार के सभी जिला मुख्यालय पर राजद करेगी प्रदर्शन, मांग को लेकर सड़क पर उतरेगी। जी हां, जातीय जनगणना की मांग को लेकर मुख्य विपक्षी पार्टी राजद ने सड़क पर उतरने का ऐलान कर दिया है। राजद ने 7 अगस्त को पटना सहित बिहार के सभी जिला मुख्यालय पर जातीय जनगणना कराने की मांग को लेकर प्रदर्शन करने का फैसला लिया है। राजद की तरफ से प्रदर्शन को लेकर एक पत्र जारी किया गया है। उसके मुताबिक 7 अगस्त को राजद बिहार के सभी जिलों के मुख्यालय पर प्रदर्शन करेगी। राजद की तरफ से किया जा रहा यह प्रदर्शन तीन मांगों को लेकर होगा। जातीय जनगणना कराई जाए, आरक्षणों में बैकलॉग व्यवस्था लागू की जाए और मंडल आयोग की सभी अनुशंसाएं लागू की जाए। बड़ी खबर, इसी सप्ताह जारी होंगे सीबीएसई दसवीं के नतीजे, जल्द घोषित हो सकती है रिजल्ट डेट। जी हाँ, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं के नतीजे इसी सप्ताह जारी होंगे। दसवीं रिजल्ट डेट का ऐलान जल्द किया जा सकता है। सीबीएसई दसवीं के रिजल्ट घोषित होने के बाद छात्र अपना result official website CBSE result dot N I C dot in पर अपना रिजल्ट चेक कर सकेंगे। 30 जुलाई 2021 को सीबीएसई बारहवीं के परीक्षा परिणाम की घोषणा करते हुए सीबीएसई बोर्ड ने बताया था कि सीबीएसई कक्षा 10 के रिजल्ट अगस्त के पहले सप्ताह में जारी किए जाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, पहली बार सेमीफाइनल में पहुंची भारतीय महिला हॉकी टीम, ऑस्ट्रेलिया को 1-0 से हराकर रचा इतिहास। जी हां, टोक्यो ओलंपिक के ग्यारहवें दिन भारतीय महिला हॉकी टीम ने सबको हैरान कर दिया। टीम पहली बार ओलंपिक के सेमीफाइनल में पहुंच गई। टीम इंडिया ने क्वार्टर फाइनल में 3 बार की ओलंपिक चैंपियन रही ऑस्ट्रेलिया को एक ज़ीरो से मात दे दी है। भारत की गुरजीत कौर ने बाईसवें मिनट में गोल दाग टीम को एक ज़ीरो की लीड दिलाई। उन्होंने डायरेक्ट क्लिक से गोल किया था। ऑस्ट्रेलिया ने पहली बार ड्रैग फ्लिक से गोल गवाया। अब सेमीफाइनल में भारत का सामना 4 अगस्त को अर्जेंटीना से होगा, जिसने जर्मनी को तीन ज़ीरो से हराकर सेमीफाइनल में जगह बनाई। आज के लिए आपका सवाल बताए कि फ़िलहाल कोरोना की स्थिति को देखते हुए बिहार में पहले से दसवीं तक के स्कूल को खोले जाने चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।
है।